ऐसा प्यार का लहर चल पड़ा है कि कभी कोई दो बजे रात में बुलाते हैं, किसी को बिजली के खंभे से लटका के मार दिया जाता है तो किसी को ऐसा प्यार का लहर चल पड़ा है कि कभी कोई दो बजे रात में बुलाते हैं तो कभी कोई बारह बजे रात में बुलाते हैं तो कभी कोई ग्यारह बजे रात में बुलाते हैं। किसी को बिजली के खंभे से लटका के मार दिया जाता है तो किसी को करंट लगा के मार दिया जाता है। ये कैसा प्यार है? अभी अभी छोटू आरती का घटना थोड़ा सा ठंडा क्या हुआ कि एक नया घटना सबके सामने आ गया। तो चलिए हम आप लोग को बता दे रहे हैं ये घटना है कहाँ का। ये घटना समस्तीपुर का है और लड़का का नाम पंकज है और लड़की का नाम सोनी कुमारी है। आखिर ये दोनों में ऐसा क्या हुआ जो लड़के को बिजली के खंभे से लटका के मार दिया गया? तो चलिए हम आप लोग को बता दे रहे हैं ये दो प्रेम कहानी का जो राज क्या है। दो प्रेम कहानी, ये रक्षाबंधन का दिन था, तो यहाँ रक्षाबंधन का दिन था, उसी दिन ये घटना को अंजाम दिया गया है। ये कैसा प्यार का लहर चल पड़ा है। जी हाँ, हम आप लोग को बता दे रहे हैं ये घटना जो है समस्तीपुर का है। फिर से एक लड़के को बिजली के खंभे से लटका के मार दिया गया है। अब लड़की बोल रही है अगर मेरे मम्मी, मेरे भाई और पापा का इसमें हाथ होगा तो हम उनसे भी बगावत करने से नहीं चुकेंगे। लड़की का नाम है सोनी कुमारी और लड़का का नाम है पंकज कुमार। लड़की बयान में दे रही है अगर मेरे माँ, मम्मी पापा या भाई का इसमें हाथ है, अगर मेरे भाई और पापा ने मारे हैं बिजली के खंभे से लटका के, तो हम आ, उनसे भी बगावत करने से नहीं चुकेंगे, आ, ऐसा वो बोल रही है। और हम आपको बता दें कि लड़की ही मैसेज करके लड़के को 12 बजे रात में बुलाई थी, उसके बाद उसको बिजली के खंभे से लटका के मार दिया गया। अब लड़की बोल रही है हमको पता नहीं है। लड़का लड़का का डेथ हुआ तीन दिन हो गया और लड़की को कुछ भी पता नहीं, ऐसा लड़की बयान दे रही है। ये घटना छोटू आरती के तरह ही मोड़ ले रहा है। कहीं ना कहीं ये घटना छोटू आरती से ही शुरू हुआ है। अब न जाने कितने ऐसे लहर आएंगे और कितने आशिक मरेंगे, कितने प्यार करने वाले मरेंगे, कितने प्यार करने वाले बिजली के खंभे चढ़ेंगे।